नमस्कार दोस्तों मैं हूँ पूर्वी शुक्ला और आप देख रही हैं बोल्ड स्काय सुअस्त हड्डियों और दांतों के लिए कैल्शियम जरूरी होता है जिन लोगों के शरीर में कैल्शियम का स्तर कम होता है हड्डिया कमजोर होती हैं या फिर थाइरोइड की दवाईयां लेते हैं उन्हें टाबलेट या पावडर के रूप में कैल्शियम सप्लिमेंट दिये जाते हैं लेकिन ज्यादतर लोग अपने आप ही कैल्शियम सप्लिमेंट ले लेते हैं केवल ये सोच कर कि उनकी हड्या मस्बूत हो जाएंगी, पर बाद में परिशानी में पढ़ जाते हैं। क्या आपको पता है कि कैल्शियम सप्लिमेंस आपके स्वास के लिए काफी खतरनाक साबित हो सकता है। कैल्शियम लेने का सबसे सही और सुरक्षित तरीका है खाना। खाना जैसे अंडे, दूद, चीज, ब्रॉकली और अंजीर में काफी मात्रा में कैल्शियम पाया जाता है। ये कैल्शियम के सुरक्षित स्त्रोथ है और इनसे स्वास्त पर बुरह असर नहीं पड़ता। आज इस वीडियो में हम बात कर रहे हैं कि कैल्शियम के ज्यादा खाने से आपके शरीर पर क्या असर हो सकता है। अध्यन से पता चला है कि calcium supplement से कूले की हट्टियों की तूटनी की प्रवत्ती रहती है। ये इस बात से बिलकुल विपरीध है कि calcium supplement से fracture कम होते हैं। जब हम calcium supplement लेते हैं तो हमारे शरीर में अचानक से calcium का high dose हो जाता है। ज्यादा मात्रा में कैल्शियम हो जाने से वो किड्नी में चले जाते हैं ताकि वो बाहर निकल जाएं। कुछ कैल्शियम किड्नी में जमा हो जाते हैं और छोटे-छोटे कैल्शियम के क्रिस्टल बन जाते हैं जिन्हें कैल्शियम स्टोन कह सकते हैं। इस वज़ह से कैल्शिम की गोली नहीं लेनी चाहिए। अध्यन से पता चला है कि जो लोग कैल्शिम सप्लिमेंट लेते हैं, उनमें हार्ट अटाक की आशंका बढ़ जाती है। ये देखा गया है कि जो लोग हर दिन 1000 mg से ज्यादा कैल्शिम सप्लिमेंट लेते हैं, उनमें मरने का खतरा 20% अधिक होता है। तो इसलिए आपको बिना डॉक्टर की सलहा के कैल्शिम सप्लिमेंट नहीं लेने चाहिए। इस वीडियो में फिलहाल इतना ही, ऐसी ही अपडेट्स के लिए जुड़ी रहिए बोल्सकाय से।